सूबे की राजधानी लखनऊ के इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में सोमवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री आदित्यनाथ योगी के नेतृत्व में ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी 4.0 का आयोजन हुआ। इस भव्य समारोह में PM Modi ने 10 लाख करोड़ रुपए से अधिक की 14,000 परियोजनाओं का भूमि पूजन किया। ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी को लेकर उद्योग जगत में हर्ष का माहौल बना हुआ है।
सूबे की राजधानी लखनऊ के इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में सोमवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री के नेतृत्व में ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी का आयोजन हुआ। इस भव्य समारोह में PM Modi ने 10 लाख करोड़ रुपए से अधिक की 14,000 परियोजनाओं का भूमि पूजन किया। ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी को लेकर उद्योग जगत में हर्ष का माहौल बना हुआ है। शास्त्रीपुरम इंडस्ट्रियल एरिया में आई ट्रैक इंडिया लिमिटेड और वॉन वेलेक्स ग्रुप के सीईओ आशीष जैन ने कहा कि सीएम के नेतृत्व में आयोजित ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी से उत्तर प्रदेश की छवि विश्व भर और देश भर के इन्वेस्टर्स और उद्योगपतियों में अच्छी छवि बनी है।
ये एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है जिसमें यूपी को एक बहुत अच्छी लोकेशन और इंटरेस्टिंग लोकेशन फॉर इन्वेस्टर्स के लिए और इन्वेस्टर्स को सपोर्ट करने के लिए ऑर्गेनाइज करा गया पूरा प्रोग्राम और एक बहुत ही सही डायरेक्शन में for the development of UP ये प्रोग्राम आगे बढ़ा है। इसके अंतर्गत 10 लाख करोड़ के एमओयू जो लास्ट जीआईएस में साइन हुए थे उसमें से जो धरातल पे आ चुके हैं और जो रेडी फॉर जीबीसी का मतलब ये है कि वो ग्राउंड ब्रेकिंग उनकी स्टार्ट हो गई और अब वो uh, उनका नेक्स्ट ईयर तक वो सब प्रोसेस में आ जाएंगे।
शू एक्सपोर्टर्स आशीष जैन ने कहा कि पिछले साल मार्च माह में लखनऊ में आयोजित ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी में उनके ग्रुप का उत्तर प्रदेश सरकार से 200 करोड़ के एमयू साइन हुए थे। इस एमयू के आधार पर ग्रेटर नोएडा जेवर में इंटरनेशनल एयरपोर्ट के सामने एक्सपोर्ट यूनिट का 50 फीसदी कार्य पूर्ण हो गया है। आगामी वर्ष में यहां से दुनिया के 45 देशों में विश्व स्तर के शूज और फुटवियर का एक्सपोर्ट किया जाएगा।
इसी तरीके से हमारा कंपनी ने लास्ट ईयर जीआईएस में 200 करोड़ के एमओयू साइन किए थे यूपी गवर्नमेंट के संग। उसके अंतर्गत 50% ऑफ द एमओयू 100 करोड़ के, तो उसके अंतर्गत हमारा जेवर जो येडा जोन है सेक्टर 29 में, वो जीबीसी रेडी हो चुकी है और उसके अंतर्गत उसकी ग्राउंड ब्रेकिंग इस प्रोग्राम के अंतर्गत करी गई और अब नेक्स्ट ईयर तक वो पूरी प्रोसेस में आ जाएगी और उसका production completely in the market and export होना चालू हो जाएगा।
लखनऊ के इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में सोमवार को आयोजित ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी को लेकर साई एक्सपोर्ट के निदेशक एवं शू एक्सपोर्टर्स नारायण बहरानी ने कहा कि पिछले कुछ सालों में देश और प्रदेश में भाजपा की डबल इंजन सरकार में यूपी में न केवल क्राइम कम हुआ है बल्कि बिजनेस कल्चर का विस्तार भी हुआ है। यहां आए सभी निवेशकों के बीच आशावाद दिख रहा है।
जिस प्रदेश में उद्योगपति आना नहीं चाहते थे, क्षेत्रीय पार्टियों ने कोई डेवलपमेंट नहीं होना दिया, माननीय योगी आदित्यनाथ की कार्यशैली और भयमुक्त प्रदेश बनाने से बनने से पहले तो उत्तर प्रदेश उत्तम प्रदेश बना, आज उद्योग प्रदेश बन गया है। 40 लाख की जो परियोजनाएं थी उनको योगी आदित्यनाथ और मोदी जी ने मिलकर उसमें से 10 लाख करोड़ की पूरी परियोजनाओं को धरातल पर उतारा है। और आगे भी उत्तर प्रदेश में बहुत सारी आकांक्षाएं हैं, परियोजनाओं का उद्घाटन होना है, क्योंकि योगी आदित्यनाथ की कार्यशैली को हर किसी ने सराहा है।
लखनऊ में सोमवार को आयोजित ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी को लेकर होटल व्यवसायी पीएल शर्मा ने कहा कि देश और प्रदेश में डबल इंजन की सरकार में प्रदेश भर में देशी विदेशी इन्वेस्टर्स उद्योग लगाने में रुचि दिखा रहे हैं।
बहुत बड़ा उत्तर प्रदेश के लिए अवसर है कि इतना बड़ा निवेश आ रहा है और व्यापारियों के लिए इससे खुशी की बात नहीं हो सकती कि सारे देश और विदेश के इतना बड़ा इन्वेस्ट व्यापारियों द्वारा किया जा रहा है। तो उत्तर प्रदेश के लिए ये बहुत लाभकारी है और यहाँ को रोजगार के लिए भी बहुत अच्छा है।
आज देश भर में मोदी की गारंटी की व्यापक चर्चा हो रही है, लेकिन पूरी दुनिया भारत को बेहतर रिटर्न की गारंटी मान रही है। दुनिया भर के निवेशकों को सरकार की नीतियों और स्थायित्व पर पूरा भरोसा है। SeaNews के लिए अजय बहादुर की रिपोर्ट।
Agra के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल SeaNews के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें।